जैसरी कश्मित्रों फिर एक बार बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे तुला राशी के तेज सितंबर 2021 किसके राशफल के बारे में और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें वह सुनें तभी आप तुला राशी वालों के दैनिक राशफल यानि 23 सितंबर 2021 के राशफल के बारे में पूरी जनकारी प्राप्त कर पाएंगे ये राशफल चंदराश पर आधारित है यानि मून साइन पर जिन लोगों को अपनी राशी नहीं पता है वो लोग अपनी जन्मकुंडली में ये देख लें कि चंदरमा उनकी किस राशी में है जिस राशी में चंदरमा है वो ही उनकी राशी है जिनके पास जन्मकुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम राशी जान सकते हैं और ये राशी फल अपनी नाम राश से देखवा सुन सकते हैं और कौन-कौन से चर्टुला राशी में आते हैं, वो आप वीडियो में देख सकते हैं, और अपनी राशी जान सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, मित्रों, कलम, कसम और कदम, हमेशा सोस समझ कर ही उठाना चाहिए, दुख भी बड़ी अजीब चीज है, जब खुद पर बित्ती है, तो लगता है कि ये सच है, और जब दूसरों पर बित्ती है, तो लोगों को ड्रामा लगता है, जैसे प्यासे को पानी की एक-एक बूंत की और भूंखे को अन्न के एक-एक दाने की कीमत का पता होता है, ठीक बैसे ही जिस इंसान के पास जो भी सुख नहीं होत उस सुक का सबसे बढ़िया बढ़नन वो ही कर सकता है। तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तु इनसान है, कोई अव्दार नहीं, गिर उठ चल दोड फिर भाग, क्योंकि जीवन संचिप्त है, इसका कोई सार नहीं। तो चलिए 23 सितंबर 2021 का पंचांग जान लेते हैं। 23 सितंबर 2021 विक्रम संबत 2078 दिन गुरुवार आश्विन मास कृष्ण पच्छ तिति दुतिया रहेगी 6 बच कर 54 मिनट सुबए तक, फिर तुतिया तिति रहेगी नचतर रेपती रहेगा, और 6 बच कर 44 मिनट तक सुबए में रहेगा, फिर अश्वनी नचतर रहेगा, रा जित मुरत में कोई भी सुब कार्य, कोई भी नया कार्या प्रारम कर सकते हैं, सुर्यकन्या राशी में रहेंगे और चंद्रमा मीन राशी में रहेंगे, लेकिन सुबए 6 बच कर 44 मिनट तक ही रहेंगे, तो उसके बाद मेस राशी में रहेंगे, तो मेस राशी के सब्सक्राइब बाड़ी में सयम रखिएगा जो लोग कलाकार हैं उनके लिए आज का दिन ज्यादा सुभ है उनके कार अच्छे से संपन्न हो सकेंगे और मनोरंजन के बाताबरण में आज आप बहुत आनंदित रहेंगे और इसमें आपके मित्र और समंधी भी आपका साथ देंगे और आप ज्यादा खाने से बचें मरना स्वास्त को नुकसान हो सकता है इस बात का ध्यान रखना है आज आप कोई ऐसी चीज कर सकते हैं जो आपके प्रेमी या प्रेमिका को बहुत पसंद आएगी और नौकरी पेसा बाले जो लोग हैं उनको अच्छे काम की पहचान आज आपको मि लिए निकालें अपने आपका आकलन करें अपने ब्यक्तित्त का आकलन करें और थोड़ा समय अपने लिए भी दें आज आपका अतमिस्वास तो बढ़ा रहेगा ही और आज आपकी उन्नती भी होगी कोई भी जरूरी योजना अगर आपने पहले से बना रखिये जिसको चाहते हैं तो आज उसे क्रियानवित कर सकते हैं और उससे आपको अर्थिक मुनाफ़ा भी आगे चल कर होगा अपने घर के बाताब्रण में कुछ बदलाव करने से पहले आपको सभी की राय जानने की कोशिस करनी चाहिए यनि घर में कोई विकार एगर आप करने जा रहे ह तो परिवार के सदस्यों की राय लें परिवार के सदस्यों के साथ तालमिल बना कर चलें जिससे की परिवार में कोई कल है ना हो आपके रोमांटिक जीवन का थोड़ा सा जो भी समय चल रहा है उसमें आज आपको थोड़ी तसल्ली मिलेगी आज का दिन अच्छा रहेगा ब्यापारियों के लिए तो आज का दिन अच्छा ही है और साधी सुधा लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है क्योंकि जीवन साथि से भरपूर सहियोग मिलने वाला है और आपको ब्यापार से कोई अचानक फाइदा भी हो सकता है अगर आप किसी यात्रा पे जा रहे हैं और वो यात्रा ब्यापारिक है तो उससे भी आपको लाव होगा लेकिन ये लावा आपको थोड़ा भविश्य में मिलेगा और आपके प्रियेजनों से मुलाकात और एक सफल ब्यापार का सपना आज आपका पूरा होने वाला है करें और गलत फ्हेमियों को ना होने दें किसी तीसरे की बात सोच कर आपस में कोई गलत फ्हेमी ना प्रेदा करें आपस में कोई बात भी बात ना करें लोगों की सोच आप नहीं बदल सकते लेकिन आप खुद तो बदल सकते हैं आज आप जो भी करेंगे उसमें एक नई उर्जा और नया लच्छ दिखाई देगा आपकी बातचीत का इस तर भी बहतर रहेगा और आप ऐसे किसी बेक्ट से मिल सकते हैं जो आपकी जिंदगी को धर्म के मामले में थोड़ा आगे ले जाने की कोशिस करेगा और आप अध्यात्मिक रूप से काफी प्रभावित होंगे उस बेक्टी से आप खुद को ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे आज के दिन आप आज उर्जा से भरे रहेंगे और आपको खुद को बहतरी तरीके से समझना होगा लेकिन स्वास्त का ध्यान रखना होगा बैसे आज के दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन अगर थोड़ी बहुत छोटी मोटी कोई समस्या है तो उस पर ध्यान दें, स्वस दिन चर्रे आपना, योग प्राणायाम करें, अपने खाने पीने का ध्यान रखें, तलाबुना भुज बदार्त ना खाएं, बाहर का खाना खाने शेव बचें, इन बातों का ध्यान और धन के मामले में आज अच्छा रहेगा, विद्यार्तियों के लिए भी दिन आज का अच्छा है, अगर कोई एक्जाम बगर आज के दिन दे रहें, तो अगर महनस से आपने त्यारी की है, तो आज सफलता आपको मिल सकती है, आज आप अपनी और अपने परजनों की सिहत का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, जैसा मैंने पहले बोला है, लेकिन ज्यादा कोई दिक्कत बाली बात नहीं है, और अगर आपके बच्चे हैं, तो आपको अपने संतान का भी ध्यान रखना पड़ेगा, स्वास समधी छोटी मोटी तकलीफ हैं, आपकी संतान को हो सकती है इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा, कि अगर कोई समस्या होती है तो कोता ही ना बढ़तें, और आज कोई भी ऐसा अपसर आपको व्यापार कारोबार में मिल सकता है, जिससे भविश्च में आपको काफी फाइदा होगा, तो उस अपसर को हास से ना जाने खुद पर विश्वास करें और महत्रो कांचाओं को उंचा रखें कियोंकि आपके विचारों का आपके प्रयासों पर भी प्रभाव पड़ता है, आज आप ये समझने की सुरुआत करेंगे कि आप किसी और के कहे पर नहीं चलेंगे, और अपने सम्मंद में जो भी समस्या लेने की छूट नहीं देनी चाहिए, अपने फैसले खुद लें, अपने खुद की राय का सम्मान करें, ये बहुत आवश्यक है जीवन में, अब ये समय उन सभी रिष्टों को मजबूत करने का समय है, आज का दिन जो आपके प्रेम सम्मंद हैं, या जीवन साथी के साथ स सम्मंद हैं, और वो पहले से अगर दिक्कत में हैं, कोई बात विवाद चल रहा है, तो आज आप उनको कनेक्ट करें, और बात करने कोशिस करें, तो आज आपके सम्मंद बन सकते हैं, और आपके माता, पिता और भाई, बहन सभी से आपके परिवार में, आज समंद आपके लिए आप इमानदार हैं और द्रण हैं आज आप जो भी सोचेंगे भी पूरा होगा और आपका मार्ग दर्शन भी आज करने के लिए कोई बड़ा बेक्ती आज आपके साथ मिलेगा जो आपको मार्ग दर्शन करेगा अपने जीवन का ये दोर आपको कुछ कई सारे इन भब दे कर जाने वाला है उपाई की बात करें तो सफेद बस्तों का दान करना सुक्र बाले दिन तुलाराशिवालों के लिए बहुत अच्छा रहता है और काली चीटियों को चीनी खिला सकते हैं और सफेद गाय को आटे की लोई खिला सकते हैं चीनी ये मिस्री भरकर इन में से जो भी उपाय आपको आसान लगे आप कर सकते हैं, आपको निश्चित ही लाब मिलेगा, तो मित्रों आज मैंने आपको तुला राशिवालों का 23 सितंबर 2021 के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की, ये राशिफल सामाने राशिफल है, सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा, ऐसा बिल्कुल भी संभब नहीं है, क्योंकि आपकी जन कुणली में ग्रहों के इस्थिति और आपकी बर्तमान दसा और अंतर दसा और फिर ग्रहों के गोचर के इस्थिति, इन सभी पर बहुत कोश निर्वा करता है, आप सभी स्वस्थन हैं, आईश्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्रीकष्ण महवान से प्रार्थना है, जै श्रीकष्ण